पीट लाओ ने ट्वीट करके बताया पैंडेमिक की वजह से हमने वन प्लस एट सीरीज की लॉंच डेट तीन बार एक्स्टेंड की इसका मतलब अगर ये पैंडेमिक नहीं होता तो वन प्लस एट सीरीज मार्च में ही हमें देखने को मिल जाती जैसा कि आप जानते हैं वन प्लस एट सीरीज की अफिशल लॉंच डेट आ गई है जिनको नहीं पता मैं बता दू वन प्लस एट सीरीज अप्रेल 14-2020 को लॉंच होगी अगर टाइमिंग की बात करू तो 11 एम इस्टर्न डेलाइट टाइम EDT 4 पी-म ब्रिटिश समर टाइम BST 8.30 पी-म इंडिन स्टांडर टाइम IST और 14 अप्रेल को आपको ग्लोबल लॉंच देखने को मिल रहा है तो बात करते हैं वन प्लस एट सीरीज की स्पेसिफिकेशन के बारे में सबसे पहले बात करते हैं वन प्लस एट सीरीज में आपको दो मोबाइल फोल्स देखने को मिलेगे इस बार आपको डिजाइन में ज्यादा कुछ खास फरक देखने को नहीं मिलेगा जो पिछले साल 7 प्रो में डिजाइन देखने को मिला था similar design इस बार भी देखने को मिलेगा यानि की glass design देखने को मिलेगा आगे भी और पीछे भी और Corning Gorilla Glass 6 की protection देखने को मिलेगी और इस बार आपको punch hole display देखने को मिलेगा ना ही कोई notch ना ही कोई pop-up camera चलिए अब कुछ specifications की बात कर लेते हैं OnePlus 8 series की सारे devices 5G enable होने वाले हैं और Qualcomm Snapdragon 865 जो latest flagship and most powerful processor है वो भी आपको OnePlus 8 series में देखने को मिलेगा और इस में 128 GB and 256 GB storage variant UFS 3.0 देखने को मिलेगी 120 Hz refresh rate ये confirm नहीं है की 8 में भी देखने को मिलेगा या सिर्फ 8 Pro में अगर RAM की बात करे तो इस में आपको 8 GB and 12 GB देखने को मिलेगी और ये होगी LPDDR5 RAM पहले बात करते हैं OnePlus 8 की OnePlus 8 में आपको Full HD Plus 6.55 इंचर्स Fluid AMOLED देखने को मिलेगी और इसी के साथ HDR10 का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा इसी के साथ 2MP का Depth Sensor देखने को मिलेगा बैटरी 4300 mAh और इसी के साथ ही Warp Fast Charging 30TW भी देखने को मिलेगी OnePlus 8 में आपको नहीं Wireless Charging और नहीं कोई IP Rating देखने को मिलेगी OnePlus 8 में आपको Interstellar Glow, Glacial Green, Onyx Black ये New Colors देखने को मिल सकते हैं चलिए अब बात करते हैं OnePlus 8 Pro के बारे में इस में Tab Pro है देखते हैं OnePlus 8 Pro में आपको QHD Plus Curve Display 6.78 Inches Fluid AMOLED देखने को मिलेगी इसमें खास बात यह है इसमें आपको 120Hz refresh rate देखने को मिलेगा और इसी के साथ ही इसमें आपको MEMC Technology का support भी देखने को मिलेगा अगर आप इसमें कोई भी वीडियो देखेगे जो 24Fp एस या 30fps पे shoot हुए होगी फोन में ये capability होगी कि वो उसके frames को increase कर दे 60fps या उससे भी ज्यादा इस ये ये होगा आपको वीडियो ज्यादा smooth देखने को मिलेगी इसी के साथ HDR10 का support भी देखने को मिलेगा और इसी के साथ ही इसमें जो maximum peak brightness 1400 nits की भी मिलेगी इसमें 2.0 haptic feedback भी मिलेगा जो की काफी improve होगी OnePlus 7 Pro और OnePlus 7T Pro से और OnePlus 8 Pro में quad camera setup देखने को मिलेगा OnePlus 8 Pro में 16MP front shooter camera देखने को मिलेगा और triple rear camera setup जो की 48MP primary camera sony sensor होगा और इसमें OIS का support भी देखने को मिलेगा और secondary camera 48MP sony ultrawide sensor होगा और इसी के साथ 8MP 3x optical zoom और 30x digital zoom देखने को मिलेगा और जो 4th sensor होगा वो 5MP color filter या depth sensor देखने को मिल सकता है OnePlus 8 Pro में 4500mAh की battery देखने को मिलेगी और कहां तो ये भी जा रहा है इसके साथ warp fast charging 30W का भी support देखने को मिलेगा पर मुझे लगता है warp fast charging 30T नहीं warp fast charging 50W देखने को मिल सकती है OnePlus 8 Pro में आपको 30W wireless charging और इसमें 3W की reverse wireless charging और IP68 रेटिंग भी देखने को मिलेगी reverse wireless charging इसलिए क्योंकि OnePlus आने वाले टाइम में true wireless earphones introduce कर सकती है शायद true wireless earphones OnePlus 8 series के साथ ही देखने को मिल जाए इस बार आपको best camera performance देखने को मिलेगी अब तक की सारे OnePlus devices में पीट लाओ ने ट्वीट करके बताया OnePlus 8 Pro ने एक दो नहीं, तेरा record तोड़े है OnePlus 8 series में always on display देखने को मिलेगी OnePlus 8 Pro में आपको ultramarine blue, glacial green, onyx black ये new colors देखने को मिल सकते हैं कहा जा रहा है OnePlus 8 series के साथ OnePlus Bullets Wireless Z जो की OnePlus Wireless Bullets 2 का successor होगा ये भी launch होगे और ये चार colors में आएगे प्राइस की बात करें तो इस बार OnePlus 8 series expensive देखने को मिलेगी ये पीट लाओ ने confirm किया है और जैसा की आपको पता है इस बार के budget में mobile phones के tax 12% से 18% हो गया है तो आपको थोड़ा expensive देखने को मिलेगी OnePlus 8 series OnePlus 8 की pricing की बात करें तो $5.49 का base variant देखने को मिल सकता है और OnePlus 8 Pro की बात करें तो $7.99 का base variant देखने को मिल सकता है आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए होगी अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत थैंक यू आप कमेंट करके जरूर बताना आपको क्या लगता है pricing के बारे में आपको क्या बताना आपको का भीडियो आपको काऊ देखने के लिए वीडियो आपको कीमती आपको का वीडियों झाया अ लोगता है